नमस्कार, मैं शंभू कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है, आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। सरकार आपको झुंझुना पकड़ा रही है, फैसले ऐसे लिए जा रहे हैं। आज शाम आठ बजे मोदी फिर आपसे रूबरू होंगे, देश के प्रधानमंत्री। आप I T R तीस जून तक फाइल कर सकते हैं, किसी भी ए टी एम से पैसा निकाल सकते हैं, कोई जुर्माना नहीं लगेगा, कोई कंक्रीट काम नहीं हो रहा है। अस्पतालों की क्या तैयारी है, आइसोलेशन वार्ड की क्या तैयारी है, क्वारंटाइन की क्या तैयारी है, डॉक्टरों के लिए इक्विपमेंट्स है कि नहीं, कैसे इससे जड़ेंगे। लॉकडाउन करना ये, ये सबसे ज़रूरी है, ये तो कीजिए आप, लेकिन घर में कैसे खाना पहुंचेगा, दूध कैसे पहुंचेगा, पानी कैसे पहुंचेगा, मजदूरों की ज़िंदगी कैसे होगी। आ, मुझे लगता है कि लोग ज़्यादा मर जाएंगे भूखे। दो, और ये सब बातें मीडिया नहीं दिखाएगी। दो बैठक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज से पहले की है, अभी जब उन्होंने थाली बजाने के लिए कहा था और आज जब आ रहे हैं उसके बीच में एक बैठक हुई है टीवी के संपादकों और मालिकों के साथ, उसमें उन्होंने साफ-साफ कहा है कि आपको क्या दिखाना है नहीं दिखाना है। उन्होंने कहा है अवेयरनेस बताइए, बस आप हाथ मलिए, सरकार क्या कर रही है, हॉस्पिटल की क्या हालत है, डॉक्टर की क्या हालत है, ये नहीं बताना है। लगातार वीडियो आ रहे हैं, बिहार से वीडियो आ रहा है, मरीज को छोड़कर डॉक्टर भाग जा रहे हैं। एक और वीडियो मैं आपको National Dastak पर लगाऊंगा, उसमें कोई इंतज़ाम ही नहीं है, जबकि वो पेशेंट जो है ऑलरेडी कंफर्म है कोरोना से। तो आपको सिर्फ झुंझुना पकड़ाया जा रहा है। सोचिए कितनी शर्मनाक है ये सब कि बैंक से पैसा निकाल सकते हैं। एक बात तो तय है कि लॉकडाउन इसका सबसे बड़ा इंतजाम है। अगर आपको कोई ज़िंदगी और मरण का सवाल ना हो तो घरों से बाहर ना निकले। और ये सरकार जो ये सब झुंझुना पकड़ा रही है कि आधार कार्ड, पैन कार्ड जोड़ने की तारीख बढ़ा दिए हैं, आईटीआर फाइल करने की तारीख बढ़ा दी हैं। अरे जिंदा रहेंगे तब तो आईटीआर फाइल करेंगे ना, जिंदा कैसे रहेंगे ये तो बताओ। अस्पताल, स्कूल, ये सब कुछ बर्बाद कर दिया गया है। अब तक कोई वैकल्पिक व्यवस्था भी नहीं की जा रही है। दूसरी तो मीडिया आपको ये सब नहीं दिखाई क्योंकि इन्होंने मना कर दिया। मीडिया आपको दिखाएगी हाथ साफ कीजिए, घर में बैठे रहिए, ये दोनों काम हम लोग कर रहे हैं। आगे क्या, आगे क्या, एक बात। दूसरी बात, इन्होंने बिजनेसमैन के साथ एक मीटिंग की है, उसको उन्होंने भरोसा दिलाया कि आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा। अब तक कोई भी बिजनेसमैन, कोई भी बड़े-बड़े मंदिर ट्रस्ट के लोग नहीं आए हैं। रही बात कोरोना की, तो मैं ये बता दूं आप लोगों को कि कोरोना का जहां तक मामला है तो ये आसानी से जाने वाला नहीं है। इसका एक ही मात्र सॉल्यूशन है कि जब कम से कम तीन महीने का समय लगेगा। अगर बहुत ज़्यादा लगा, और सोचिए तीन महीने तक क्या होगा, खाना पानी का इंतज़ाम कहाँ से आएगा, तो तीन महीने एटलीस्ट लगेगा। दूसरा अभी तक कोई रास्ता नहीं है। बेकार की अफवाहों में मत पड़िए। बहुत सारे यूट्यूब चैनल भारत के गुणगान करने वाले, ये दवाई बन गई, वो दवाई बन गई, सब कुछ नहीं है।
आपकी सामूहिक ताकत, लॉकडाउन और अस्पताल, यही बचा सकते हैं। क्वारंटाइन जो है या आइसोलेशन जो है वही आपको बचा सकता है। और तीन महीने का वक्त लगेगा, तो आप अपने हिसाब से मेंटली तैयारी रखिए, फिजिकल तैयारी रखिए और लगातार फिजिकल एक्टिवनेस के घर में बैठे हैं, एक्सरसाइज जरूर कीजिए। मेरी निजी राय है जो मैं दुनिया भर के हेल्थ एक्सपर्ट को पढ़ रहा हूँ। तो ये सरकार अब टीवी आपको कुछ नहीं बताएगा, सरकार की नाकामियों को नहीं दिखाना है, ये सरकार ने साफ-साफ कर दिया है। सोशल मीडिया पर लगातार लोग वीडियो बना के डाल रहे हैं, हो सकता है कि इंटरनेट भी काट दें, मुझे नहीं पता, लेकिन आठ बजे का इंतजार कीजिए। मोदी जी क्या कहते हैं, अच्छा कदम उठाएंगे तो तारीफ़ करेंगे, कुछ गड़बड़ होगा तो लगातार हम लोग उस पर बात करेंगे। शुक्रिया।